हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका लॉज ऑफ मोशन चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, two identical billiard ball strike a rigid wall with the same speed and at different angle. बच्चों ये दो फिगर दे रखे हैं, ये दो आइडेंटिकल मतलब सेम साइज की billiard ball है। ये क्या करती है, किसी रिजिड वॉल में, रिजिड वॉल है मतलब एक फिक्स वॉल है, इस वॉल में जाकर के टकरा रही है, एक इस डायरेक्शन में मोशन कर रही है, एक इस डायरेक्शन में मोशन कर रही है, ठीक है। अब देखो बच्चों, जब यहाँ ये टकराएगी, जब इसके कांटेक्ट में आएगी तो ये बॉल क्या करती है, इस दीवार पे फोर्स लगाएगी। और according to Newton third law, जब भी कोई दो बॉडी आपस में कांटेक्ट में आती है तो जितना फोर्स ये बॉल इस दीवार पे लगाएगी, ये दीवार भी क्या करेगी, उस बॉल पे अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाती है according to Newton third law. बच्चों यहाँ पे क्या पूछा है, direction of force on the wall due to each ball. हमें ये बताना है कि जो दीवार पे जो फोर्स लगा है ना, direction of force on the wall, ball जब टकराई इसमें तो बॉल ने इस दीवार पे किस डायरेक्शन में फोर्स लगाया हुआ। तो देखो ये फर्स्ट पार्ट तो बहुत ही सिंपल है, इंपॉर्टेंट ये सेकंड पार्ट है, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट देखो, आप देखिए जब ये बॉल यहाँ टकराएगी तो बॉल किधर फोर्स लगाएगी, इसी डायरेक्शन में तो फोर्स लगाएगी, ठीक है। तो इधर फोर्स लगा रही है, किस डायरेक्शन में लगा रही है, एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है, ठीक है। अब देखो बच्चों ये वाली बॉल जब इधर आएगी तो ये वाली बॉल जो है इस पे इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगी, ठीक है। मतलब ये टू डायमेंशनल मोशन कर रही है, ये तो वन डायमेंशनल मोशन कर रही थी, ये टू डायमेंशनल मोशन कर रही है, तो ये इस डायरेक्शन में क्या लगाएगी, फोर्स लगाएगी, ओके। तो ये फर्स्ट पार्ट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है सेकंड पार्ट, ठीक है। देखो सेकंड पार्ट में क्या पूछा हमें, the ratio of the magnitude of impulse imparted to the ball by the wall. हमें यह बताना है कि इस वॉल ने, इस दीवार ने इस बॉल पर कितना इंपल्स इंपार्ट किया इन दोनों फिगर में। देखो इस, देखो क्या होता है कि ये बॉल जब यहाँ टकराएगी तो जब ये दोनों के दोनों, ये जब ये बॉल जो है इस दीवार के कांटेक्ट में आती है ना, तो जितने भी टाइम के लिए ये कांटेक्ट में रहती है, होता क्या है कि ये जो बॉल होती है, मान लीजिए बॉल अब यहाँ पे पहुँच गई, ठीक है, तो ये बॉल क्या करेगी, इस डायरेक्शन में इस दीवार पे फोर्स तो लगाएगी, तो उस फोर्स की वजह से इस दीवार पे क्या होता है, इंपल्स लगता है। तो उसी समय ये दीवार भी क्या करती है, अपोजिट डायरेक्शन में इसमें क्या करती है, इंपल्स लगाती है। दोनों के दोनों एक दूसरे पे इक्वल एंड अपोजिट इंपल्स लगाते हैं, ठीक है। इंपल्स आपको पता है ना, इंपल्स, हमें यहाँ पे इंपल्स कैलकुलेट करना है, ठीक है। अब देखो ये बॉल भी क्या करेगी, यहाँ पे टकराएगी, तो ये बॉल भी क्या करेगी, ये बॉल दीवार में टकराएगी तो दीवार में इंपल्स लगाएगी, और दीवार भी क्या करेगी, उसमें उतना ही इक्वल एंड अपोजिट इंपल्स लगाएगी। तो हमें यहाँ पे रेशियो बताना है, magnitude of impulse imparted to the ball by the wall. इस दीवार ने जो इस बॉल पर जो इंपल्स लगाया है उसे पहले हमें कैलकुलेट करना है, फिर रेशियो निकालना है। तो यहाँ का भी इंपल्स निकालना है, यहाँ का भी इंपल्स निकालना है, फिर उनका रेशियो निकालना है। तो सबसे पहले ये वाला इंपल्स निकाल लेते हैं बच्चों। देखो बच्चों इंपल्स का फॉर्मूला क्या होता है, इंपल्स होता है आपका चेंज इन मोमेंटम, इतना आपको पता होगा इंपल्स का फॉर्मूला होता है। तो चेंज इन मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, final momentum minus initial momentum, ठीक है। तो इंपल्स इज इक्वल टू, पहले ये वाला फिगर हमने कंसीडर कर रखा है, तो मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, mass into final velocity, mass into initial momentum कितना हो जाएगा, मास इंटू इनिशियल वेलोसिटी। तो बच्चों यहाँ पे ये m कॉमन आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका final velocity minus initial velocity. इतना आपको समझ में आ गया। अब देखो बच्चों, देखो यहाँ पे ये देखो ये डायरेक्शन बना रही है, ये, ये डायरेक्शन बना रही है, इसका मतलब ये है कि ये बॉल देखो ये बॉल देखो यहाँ पे क्या लिखा है, without any change in speed. ये बॉल जो है सेम स्पीड से जब टकराती है तो रिफ्लेक्ट हो जाती है without any change in speed. देखो ये बॉल क्या कर रही है, यहाँ टकराती है फिर रिफ्लेक्ट हो जाती है इस डायरेक्शन में, वापस इसी डायरेक्शन में मोशन करने लग जाती है। तो यू स्पीड से ये यहाँ टकराती है, फिर यू स्पीड से ही ये वापस जाने लग जाती है। तो इसका जो इनिशियल वेलोसिटी है ना, इनिशियल वेलोसिटी मतलब जिस वेलोसिटी से टकराएगी उसे इनिशियल वेलोसिटी बोला जाएगा। तो इनिशियल वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या है, ये है। और जो फाइनल वेलोसिटी का डायरेक्शन है वो फाइनल वेलोसिटी मतलब जो टकरा के जब वो इधर चलना शुरू करेगी उसे फाइनल वेलोसिटी बोला जाएगा। तो फाइनल वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या है, ये है। तो बच्चों ये वाली जो डायरेक्शन होता है उसे पॉजिटिव लिया जा, लिया जाता है, इस वाली डायरेक्शन को नेगेटिव लिया जाता है। तो इनिशियल वेलोसिटी तो कितनी है, ये यू है, और फाइनल वेलोसिटी भी कितनी है, यू है, लेकिन दोनों का डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है। तो इसे हम पॉजिटिव लेंगे और इसे हम नेगेटिव लेंगे, बस इतना ही ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पुट कर देते हैं, इंपल्स इज इक्वल टू ये एम हो जाएगा, फाइनल वेलोसिटी क्या है यहाँ पे, इसे नेगेटिव लिया जाएगा, ठीक है, नेगेटिव यू, फिर ये माइनस आएगा, फिर इनिशियल वेलोसिटी कितना है, ये पॉजिटिव यू, तो ये इंपल्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, m into minus two U, और ये फाइनली इंपल्स कितना आ जाएगा आपका, माइनस टू एम यू, ठीक है। ये इंपल्स यहाँ पे का इंपल्स निकल गया। अब यहाँ पे का भी इंपल्स निकालेंगे और फिर उसके बाद उनका रेशियो कैलकुलेट करेंगे। अब बच्चों देखो यहाँ का इंपल्स कैसे कैलकुलेट करें। देखो बच्चों यहाँ पे क्या कह रहा है, देखो बॉल यहाँ आती है, फिर यहाँ से टकराने के बाद इधर रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक है, इधर मतलब इधर ये क्या हो जाती है, डिफ्लेक्ट हो जाती है। तो ध्यान देखो यहाँ पे बच्चों ये एंगल दे रखा है, ये थर्टी डिग्री, ये थर्टी डिग्री। देखो बच्चों जब बॉल आएगी ना तो बॉल क्या कर रही है, टू डायमेंशनल मोशन कर रही है, वो इधर भी मोशन कर रही है, इधर भी मोशन कर रही है, जब इस डायरेक्शन में आ रही है तो इधर भी मोशन कर रही है, इधर भी मोशन कर रही है। तो इसकी जो वेलोसिटी है ना उसका इफेक्ट इस डायरेक्शन में भी है, इस डायरेक्शन में भी है। फिर जब वो इधर आ रही है ना, जब इधर आ रही है तो वो क्या कर रही है बॉल, जैसे मान लीजिए ये बॉल जब नीचे की तरफ आ रही है, जैसे ये मान लीजिए ये यू है, ये यू है, तो बॉल क्या कर रही है, ऐसे नीचे की तरफ भी आ रही है, ऐसे नीचे की तरफ भी आ रही है और ऐसे आगे की तरफ भी बढ़ रही है, ठीक है, दो डायरेक्शन में आगे बढ़ रही है। अब देखो बच्चों यहाँ पे क्या है, अगर ये थर्टी डिग्री का एंगल है तो ये वाला भी कितना होगा, थर्टी डिग्री का ही एंगल बनेगा यहाँ पे। अब ये अगर थर्टी डिग्री है तो ये भी कितना बनेगा यहाँ पे, ये थर्टी डिग्री ही बनेगा, समझ में आ रहा है इतना। अब क्या करेंगे हम बच्चों, देखो ये ये वेलोसिटी है, ठीक है, तो वेलोसिटी के हमने ये कंपोनेंट बना रखे हैं। अब इन कंपोनेंट की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो हमेशा याद रखना ये वाला जो कंपोनेंट जो इसके साथ थर्टी डिग्री का एंगल बना रहा है, इसकी जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, इस यू को यहाँ पे लिखेंगे, अब ऐसे यहाँ पे कॉस आ जाता है, कॉस थर्टी डिग्री आता है। हमेशा याद रखना जो कंपोनेंट गिवन वेक्टर के साथ जो भी एंगल बनाता है ना, उस एंगल को यहाँ पे लिखा जाता है, यहाँ पे कॉस आता है, ठीक है, और इस यू को भी यहाँ पे लिख दिया जाता है। एक शॉर्ट तरीका होता है। और इसकी जो वैल्यू होगी इस वाले कंपोनेंट की, इस वाले कंपोनेंट की, वो you sine thirty degree होगी। समझ में आ रहा है इतना। अब देखो बच्चों, इस ये देखो, ये, ये इस वाले, ये इस वाले वेक्टर के साथ ये कंपोनेंट वेक्टर क्या कर रहा है, थर्टी डिग्री का एंगल बना रहा है, तो इसकी वैल्यू भी क्या होगी, you cos thirty degree होगी, और इसकी वैल्यू कितनी होगी, you sine थर्टी डिग्री होगी। इतना समझ में आ रहा है? अब देखो बच्चों, हमें यहाँ पे इंपल्स कैलकुलेट करना है। तो इंपल्स का अगेन मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, इंपल्स का फॉर्मूला यही होता है। तो इंपल्स का फाइनली फॉर्मूला क्या है, ये है आपका फॉर्मूला। तो इस फॉर्मूले को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, mass final velocity minus initial velocity. तो बच्चों इंपल्स की वजह से क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी क्या होती है, चेंज होती है। तो वो कितनी वेलोसिटी चेंज हुई उसी को क्या बोला जाता है, final velocity minus initial velocity. Actual में ये जो इंपल्स होता है मास इनटू इसे चेंज इन वेलोसिटी बोला जाता है, डेल्टा वी. तो डेल्टा वी मतलब चेंज इन वेलोसिटी। तो इस इंपल्स की वजह से क्या हुआ, वेलोसिटी चेंज हो गई। देखो वेलोसिटी का डायरेक्शन पहले ये था, फिर वेलोसिटी का डायरेक्शन ये हो गया। तो ये जो डायरेक्शन चेंज हुई क्यों हुई, क्योंकि इस दीवार ने क्या किया, इस बॉल पर क्या किया, इंपल्स लगाया, समझ रहे हो, जिसकी वजह से उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई। तो हमें ये पता करना है कि कितना वेलोसिटी चेंज हुआ, मतलब उसकी डायरेक्शन में जो चेंज हुआ कितने इंपल्स की वजह से उसका डायरेक्शन में चेंज हुआ। तो उस चेंज इन वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, final velocity minus initial velocity, ठीक है। तो ये इंपल्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, मास। अब देखो बच्चों यहाँ पे देखो वेलोसिटी का डायरेक्शन ये वाला देखो, देखो हम क्या करेंगे, हम इसके कंपोनेंट बना रहे हैं, तो हमें इस वाली वेलोसिटी को अब कंसीडर नहीं करना, इसके कंपोनेंट को कंसीडर करना है। तो देखो ये वाला कंपोनेंट देखो, ये इनिशियल कंपोनेंट है तो इसका डायरेक्शन डाउनवर्ड है, इसकी वैल्यू कितनी है, you sine thirty degree है। और इसे देखो ये फाइनल कंपोनेंट है, इसका डायरेक्शन भी डाउनवर्ड है, इसकी वैल्यू भी कितनी है, you sine thirty degree है। तो बच्चों ये जो इनिशियल कंपोनेंट है, ये जो फाइनल कंपोनेंट है, इसका डायरेक्शन, दोनों का डायरेक्शन भी डाउनवर्ड है, वैल्यू भी सेम है। इसका मतलब इन कंपोनेंट में इंपल्स की वजह से कोई भी चेंज नहीं आया है, ना तो डायरेक्शन में चेंज आया ना तो वैल्यू में चेंज आया। तो इंपल्स ने इस वाली वेलोसिटी को चेंज नहीं किया है। इंपल्स ने किस वेलोसिटी को चेंज किया है, देखो यहाँ पे देखो ये कंपोनेंट इस डायरेक्शन में है, ये you cos thirty degree है, तो यहाँ पे भी ये you cos thirty degree है, लेकिन इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई है। पहले इसकी डायरेक्शन इधर थी, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में थी, लेकिन फिर इसकी डायरेक्शन किधर हो गई, इधर हो गई। ये u cos thirty degree value तो you cos thirty degree है, लेकिन इसकी डायरेक्शन क्या होगी, अपोजिट हो गई, मतलब इस नेगेटिव एक्स हो गई है। ये तो पॉजिटिव एक्स होता है, ये नेगेटिव एक्स में उसकी डायरेक्शन हो गई, समझ रहा हूँ। तो हम इन दोनों वेलोसिटी को कंसीडर करेंगे तो फाइनल वेलोसिटी ये वाली आएगी। तो ये वाली डायरेक्शन जो है ना, इसे नेगेटिव लिया जाता है बच्चों। क्या लेंगे हम, इसे नेगेटिव लेंगे क्योंकि इसकी डायरेक्शन इधर है, और इस वाली को हम क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे क्योंकि इसकी डायरेक्शन पॉजिटिव डायरेक्शन में, ठीक है। तो फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगा, फाइनल वेलोसिटी नेगेटिव हो जाएगा, negative u cos thirty degree ये वाला। फिर ये माइनस साइन भी आएगा। फिर इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, पॉजिटिव है, positive u cos thirty degree, तो ये आ जाएगा आपका you cos thirty degree. तो impulse is equal to mass आएगा, ये इसे ऐड करो तो साइन माइनस माइनस प्लस होता है ना, साइन आता है माइनस का, minus two u cos thirty degree, तो इंपल्स इज इक्वल टू हो जाएगा minus two m u cos thirty degree. इतना समझ आ रहा है। अब देखो बच्चों ये क्या होगा, two m u cos thirty degree की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, ये टू से टू कट जाएगा, इंपल्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका minus m u root three. अब देखो बच्चों इंपल्स तो निकल गया, लेकिन यहाँ पे इंपल्स का हमें क्या निकालना है, रेशियो निकालना है बच्चों। अब देखो रेशियो कैसे निकालेंगे, रेशियो निकालने के लिए कुछ नहीं करना, बस इनको डिवाइड कर देना, बाकी कुछ भी नहीं करना है, जस्ट इन्हें डिवाइड कीजिए, इसको इससे डिवाइड कर दीजिए, तो ये हो जाएगा आपका minus two M U divided by minus M U root three, ये एम यू एम यू कट जाएंगे, यहाँ पे ये टू बच जाएगा, ठीक है, माइनस से माइनस भी कट जाएगा पर टू बच जाएगा, तो ये कितना आएगा टू अपॉन रूट थ्री। अब रूट थ्री की वैल्यू कितनी होती है, ये होती है one point seven three two होता है। तो जब आप इसे डिवाइड करोगे ना तो डिवाइड करके ये वन पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है। तो इंपल्स का ये रेशियो कैलकुलेट हो गया, यही आपका इसका आंसर है इस क्वेश्चन का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो जाता है, ओके।